सुलतानपुर में राम वन गमन पथ मार्ग यानी चित्रकूट से अयोध्या तक की ट्रैफिक, साफ सफाई, अतिक्रमण, सौंदर्यीकरण आदि की तैयारियों को लेकर जिलाधिकारी कृत्तिका ज्योत्स्ना, पुलिस अधीक्षक सोमेन वर्मा, मुख्य विकास अधिकारी अंकुर कौशिक द्वारा प्रयागराज से अयोध्या मार्ग पर अमेठी सुल्तानपुर बॉर्डर से लेकर सुल्तानपुर से अयोध्या बॉर्डर तक बस के माध्यम से भ्रमण कर स्थितियों का जायजा लिया गया। डीएम, एसपी, सीडीओ और अपर जिलाधिकारी सहित अन्य संबंधित अधिकारियों ने बस में सवार होकर कलेक्ट्रेट परिसर से पयागीपुर होते हुए अमेठी बॉर्डर तक, वहाँ से वापस पयागीपुर अमहट चौराहा, गभड़िया ओवरब्रिज, केएनआई द्वारिकागंज होते हुए अयोध्या सुल्तानपुर बॉर्डर से वापस टोटिया नगर चौराहा, लोहरा मऊ, पयागीपुर होते हुए कलेक्ट्रेट परिसर तक का जायजा लिया। इस दौरान इस दौरान प्रयागराज अयोध्या राजमार्ग पर अवैध पार्किंग, अतिक्रमण, साफ सफाई, रोड लाइट, सड़कों के किनारे ओवरब्रिज आदि का सौंदर्यीकरण, पौधारोपण, दुकानों के किनारे अतिक्रमण, फुटपाथ सही कराने, पेयजल, ट्रैफिक आदि के संबंध में सभी संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। इस दौरान राजमार्गों के किनारे पड़ने वाले सभी पेट्रोल पंप, रेस्टोरेंट, ढाबा आदि पर सभी शौचालय को मॉडल शौचालय बनाने, साफ सफाई, सौंदर्यीकरण आदि कराने के संबंध में निर्देश दिए गए। जिलाधिकारी द्वारा पीडब्ल्यूडी विभाग, विद्युत विभाग, जिला पंचायत राज अधिकारी, अधिशासी अधिकारी, नगरपालिका, वन विभाग, सिंचाई विभाग सहित अन्य विभागों के विभागाध्यक्षों को निर्देशित किया गया कि राजमार्ग के किनारे सभी प्रकार के अतिक्रमण हटाए जाएं, किसी भी प्रकार का ट्रैफिक जाम नहीं होना चाहिए। उन्होंने सभी संबंधित अधिकारियों को कड़े निर्देश दिए कि कोई भी अधिकारी बिना बताए मुख्यालय नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने सभी को निर्देशित किया कि सभी विभाग एकीकृत प्रयास करते हुए सभी व्यवस्थाएं ससमय सुनिश्चित करें। पुलिस अधीक्षक सोमेन वर्मा द्वारा लॉ एंड ऑर्डर और ट्रैफिक डायवर्जन से संबंधित आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। उन्होंने निर्देशित किया कि जहां भी अतिक्रमण हटाना है वहां जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन आपसी समन्वय के साथ काम करे। स्ट्रीट बस के लिए सुल्तानपुर से लालजी की रिपोर्ट।
हाँ thank you. ये 22 जनवरी के कार्यक्रम को लेकर के स्पेशली जो हमारी सड़कें हैं सुल्तानपुर की, अयोध्या की तरफ जाती हुई, उसका कल हम सभी ऑफिसर्स की पूरी टीम ने भ्रमण किया था। इस भ्रमण का जो मुख्य उद्देश्य था वो यही था कि हम यहाँ पे जो हमारी रोड्स हैं उनकी एक तो क्वालिटी ऑफ रोड देख लें, यदि कहीं पे गड्ढे हैं तो उनको भरने के निर्देश दे दिए गए हैं। ओवरऑल वैसे क्वालिटी ठीक थी, जहाँ कहीं पे थोड़ा बहुत वो पाया गया उसमें हमने यथोचित निर्देश दे दिए हैं। उसी के साथ रास्ते की थोड़ी साफ़ सफाई के लिए भी, और जैसा आप लोग जानते हैं कि पिछले महीने भी हमारा एक अतिक्रमण को लेकर के चला था, अभियान चला था, जिसके तहत जो हमारा नया वेंडिंग जोन बना था उसमें हम लोगों ने जो सब्जी और फल के ठेले लगाते हैं उन सभी लोगों को कहा था कि कृपया वेंडिंग जोन में जा कर के ही वहाँ पे अपने ठेले लगाएं, जिसमें शहर को जाम की समस्या से थोड़ी निजात मिल सके। उसी अभियान को बेसिकली हमने और बढ़ावा देने के लिए कि और ई रिक्शा स्पेशली, ई रिक्शों की वजह से भी बार बार शहर में बहुत ज़्यादा जाम लग रहा था। इन दो तीन चार मेन बिंदुओं पर कल हम लोगों ने चर्चा की। उसी के साथ जो हमारा गोपाल दास पुल है उसको हर हालत में हम अगले हफ्ता दस दिन में खोलने की पूरी कोशिश करेंगे। उससे भी थोड़ा जाम में लोगों को रिलीफ मिलेगी और जैसे ही शहर के जाम में रिलीफ मिलेगी, ऑटोमेटिकली जो अयोध्या की तरफ हमारी सड़कें हैं वहाँ पे जब वाहन जाएँगे तो उनके लिए भी आसानी रहेगी, उनको उतना ज़्यादा जाम नहीं झेलना पड़ेगा। तो यही कुछ मुख्य बिंदु थे। बाकी जनरल ऑफिसर्स को इसमें साफ सफाई का और अपने अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो जो उनके काम थे उसको लेकर के निर्देश दे दिए गए हैं। धन्यवाद।